नमस्कार, मैं हूं डॉक्टर चक्षु। अगर 10 mm से बड़ी पथरी है आपके गुर्दे के अंदर और आप उसे बिना ऑपरेशन से निकालना चाहते हैं तो कैसे निकालें, इसका सही तरीका इस वीडियो में आपको पता चलेगा। बहुत ज़रूरी है बात समझना कि अगर आप गलतियां करेंगे या आपके डॉक्टर कुछ ज़्यादा ही ओवर एम्बिशियस हो जाएंगे तो पेशेंट की किडनी को नुकसान हो सकता है। कौन सी दवाई लें, कैसे लें, सभी बातें जानना बहुत ज़रूरी है, इसीलिए इस वीडियो को बनाया है। तो रिक्वेस्ट है, आप समझदार हैं, आप वीडियो को पूरा देखेंगे। सबसे पहले इस वीडियो में बात कर लेते हैं कि भाई ये 10 mm से बड़ी पथरी को लेकर मैं इतना फोकस इस वीडियो में क्यों कर रहा हूं। देखिए ध्यान से समझिए, 10 mm से जो बड़ी पथरी होती है वो बेसिकली दो तरह की हो सकती है। एक होती है हमारी जो कैल्शियम ऑक्सलेट स्टोन्स हैं और दूसरे जो होते हैं वो है हमारे ट्रिपल फॉस्फेट स्टोन्स। अब ये जो ट्रिपल फॉस्फेट स्टोन्स होते हैं ना, ये काफ़ी बड़े होते हैं और लगभग किडनी के अंदर का जो रीनल पेल्विक एरिया है ना, उसे पूरा पूरा कवर कर लेते हैं। बहुत सारे पेशेंट्स मेरे पास आते हैं जो ये चाहते हैं कि हमें इसका ऑपरेशन ना कराना पड़े और ये सिर्फ होम्योपैथिक दवाई से निकल जाए, कोई ऐसी दवा हो जिससे ये टूट कर निकल जाए, है ना। तो कैसे निकालें और किन बातों का ध्यान रखें, समझिए। सबसे पहले तो जानिए कि रिपोर्ट्स के आधार पर आप देखिए कि क्या वास्तव में आपकी ये Kidney Stone जो है वो सक्सेसफुली बिना कॉम्प्लिकेशन के निकल सकती है। क्या तरीका है भाई? आपने अल्ट्रासाउंड कराया तो उसमें क्या निकला कि पथरी जो है वो रीनल पेल्विस में अटकी हुई है, रीनल पेल्विस में नहीं है तो भाई हो सकता है आपके किडनी के ऊपर ऊपर अपर कैलिक्स में हो, ऊपरी भाग में हो, बीच वाले भाग में हो, मिडिल कैलिक्स में या लोअर कैलिक्स में हो, है ना। नॉर्मली ऐसी पथरियां जो है वो रीनल पेल्विस में ही आकर अटकती हैं। अब ये रीनल पेल्विस क्या है? रीनल पेल्विस वो एरिया है जहां पर आपकी किडनी जो पेशाब बना रही है वो इकट्ठी होती है और यूरेटर के थ्रू आपके यूरिनरी ब्लैडर में जाती है। तो ये जो रीनल पेल्विक एरिया है, इसका जो साइज होता है एक आम आदमी में वो लगभग 10 mm से लेकर 18 mm तक का होता है, है ना। Depending upon age, depending upon height, weight, तो हर मरीज का अलग अलग होता है। माना जाता है कि लगभग ऑलमोस्ट 25% लोगों में जो ये साइज होता है ये 10 से 12 mm के आसपास का होता है। अब समझ लो 10 से 12 mm के साइज जब रीनल पेल्विस का है और उसमें 10 mm से बड़ी पथरी अटक जाएगी तो क्या करेगी, आपकी पेशाब उस किडनी से बाहर यूरेटर में नहीं आ पाएगी, तो किडनी सूज जाएगी। उस कंडीशन को बोलते हैं हाइड्रोनेफ्रोसिस। अब दूसरी कंडीशन समझिए, आपका जो यूरेटर है यानी जो आपकी पेशाब की नली है उसमें 10 mm या 10 mm से बड़ी पथरी फंस गई। हालांकि मुश्किल होता है, लेकिन कभी-कभार 8 mm से बड़ी पथरी भी बहुत इजीली फंस जाती है और फिर वो मरीज को बहुत नुकसान पहुंचाती है। तो फिर क्या होगा कि जब यूरेटर में से पेशाब नहीं निकल पाएगी, पथरी फंसी हुई है, है ना, तो वो सारी पेशाब कहाँ जाएगी, वापस किडनी में इकट्ठी रहेगी और किडनी से निकल के पेट में आने लग जाएगी। तो फिर क्या हो जाएगा, हाइड्रोयूरेट्रोनेफ्रोसिस, यानी यूरेटर में भी स्वेलिंग आ गई और किडनी में भी स्वेलिंग आ गई। तो जब ये दो कंडीशंस आएंगी और ये परसिस्टेंटली बनी हुई हैं और जो डॉक्टर हैं या तो उन्होंने सही समय पर सही सलाह मरीज को नहीं दी, या मरीज ने खुद ओवर स्मार्ट बनने के चक्कर में, अरे भाई बियर पी लो, एक, एक पूरी बियर पी लो, अभी निकल जाएगी, बड़ी से बड़ी पथरी निकल जाती है, आपने पी ली। पानी आपने क्या करा, एक दिन में तीन तीन चार चार लीटर पानी पी लिया। डॉक्टर ने भी टाइमली शायद सही सलाह नहीं दी, तो आपको ये बताना भूल गए कि भैया पानी थोड़ा कम पीना है ऐसी कंडीशन में, और आपने ज़्यादा पानी पिया तो क्या हो जाएगा, Acute Kidney Injury. बिल्कुल ध्यान से समझ लीजिए, अगर आप ये गलतियां कर रहे हैं रिपोर्ट देखने के बाद भी, तो क्या होगा, Acute Kidney Injury हो जाएगी। और Acute Kidney Injury में आपकी किडनी, आपका गुर्दा फेल भी हो सकता है। अब चलिए अगर बात करते हैं ब्लड रिपोर्ट्स के बारे में। भाई ब्लड रिपोर्ट से कैसे पता चलेगा कि ये जो आपकी किडनी में जो पथरी फंसी हुई है ये आपके गुर्दे को नुकसान पहुंचा रही है, कैसे पता चलेगा? आपने पेशाब का टेस्ट कराया, सबसे पहले पेशाब का टेस्ट कराया, पेशाब का टेस्ट कराया, यूरिन टेस्ट कराया और यूरिन रूटीन माइक्रोस्कोपी कराया। उसमें क्या निकला कि भाई जो प्रोटीन है ना वो वन प्लस या टू प्लस आने लग गया, नॉर्मल सी बात है, आने लग जाएगा। संग में पस सेल्स भी आ रहे हैं काफ़ी, उसके बाद ब्लड सेल्स भी आ रहे हैं काफ़ी, और फिर अब मरीज को जो है परेशानी शुरू हो रखी है। ठीक, ब्लड टेस्ट कराएंगे तो क्या निकलेगा कि ब्लड यूरिया नाइट्रोजन पेशेंट का बढ़ गया, संग में पेशेंट का सीरम क्रेटिनिन भी धीरे धीरे करके बढ़ने लग जा रहा है, और जो ई जी एफ आर है ये ई जी एफ आर पेशेंट का धीरे धीरे करके कम हो गया। तो अब समझ लीजिए अगर ऐसी कंडीशन आ रही है और आप फ्रीक्वेंट टेस्टिंग करा रहे हैं तो इसका मतलब वो जो गुर्दे में पथरी पड़ी हुई है या यूरेटर में फंसी हुई है वो 8 mm से लेके बड़ी है या फिर गुर्दे वाली 10 mm से बड़ी है, तो वो आपके गुर्दे को, किडनी को नुकसान पहुंचा रही है और आपका किडनी जा रही है Acute Kidney Injury में। अब समझ लीजिए क्या लक्षण होते हैं इस Acute Kidney Injury के। भाई अगर Acute Kidney Injury होगी तो परसिस्टेंट पेन बना रहेगा, हल्की हल्की सी दुखन आपके गुर्दे में बनी रहेगी, पेशाब या तो खुलकर नहीं आएगी, आएगी तो उतने प्रेशर से आप नहीं कर पाएंगे, या फिर पेशाब नहीं आएगी। ठीक, अगर आ जाती है तो जलन से आएगी, पीली पीली आएगी, क्योंकि एक ही गुर्दा काम कर रहा है, दूसरे गुर्दे में तो पथरी आपकी फंसी हुई है। ठीक है, फिर यहां पर मरीज को उबकाई आ सकती है, मरीज को उल्टी आ सकती है, उसका जी मिचला सकता है, हर समय ऐसा लग सकता है जैसे खाना ऊपर ही रखा है, सब की चीज़ ऊपर को आ रही है। कभी-कभी मरीज की सांस भी फूलने लग सकती है इसकी वजह से, और भारीपन हर समय महसूस होता रहेगा।
संग में कुछ समय के बाद पैरों में सूजन भी आ सकती है, वो पैरों की सूजन धीरे धीरे करके नहीं पटकेगी, है ना। आप उंगली गड़ाएंगे तो उसमें गड्ढा पड़ जाएगा और फिर वो दोबारा से नॉर्मल हो जाएगा। तो जब ये सारे सिम्टम्स आने लग जाएं तो समझ लीजिए वो जो आपकी पथरी है 10 mm से बड़ी है, वो वो आपको नुकसान पहुंचा रही है और आपकी किडनी में पैदा कर रही है Acute Kidney Injury. अब सवाल उठता है कि ऐसी पथरी को निकालने के लिए सही तरीका क्या है। बहुत ध्यान से समझ लीजिए। नंबर वन, अगर ये रिपोर्ट्स में ये सब चीज़ें आने लग जाएं, आपकी पथरी 10 mm से बड़ी हो जाए, तो सबसे पहले बहुत ध्यान से एक टेस्ट कराइए जिसका नाम है x ray IVP, x ray intravenous pyelography, जिसमें ये देखिए कि भाई आपके गुर्दे की जो कंडीशन है वो कैसी है, वो पेशाब ढंग से बनकर आ रही है नहीं आ रही है, जिस गुर्दे में पथरी फंसी हुई है वहाँ से थोड़ी थोड़ी सी पेशाब भी निकल पा रही है कि नहीं निकल पा रही, ये एक्सरे आईवीपी में आपको दिख जाएगा। और जब ऐसा दिख जाए कि हाँ यूरिन उतर पा रही है उसमें से, फौरन होम्योपैथिक दवा आप शुरू करिए। होम्योपैथिक दवा शुरू करने के संग में सबसे ज़्यादा बात का ध्यान रखिए कि आप एक घंटे पर आधे से एक ग्लास ही पानी पिएंगे, इससे ज़्यादा पानी नहीं पिएंगे। मैक्सिमम कोशिश करिए कि आप खुद को आधे ग्लास तक रोक पाएँ। अगर आपको सिम्टम्स नहीं महसूस हो रहे हैं तो आप एक ग्लास की तरफ बढ़ सकते हैं, अदरवाइज घंटे के हिसाब से आधा ग्लास पानी आपको पीना है। तो दिन भर में एट मैक्सिमम आधे ग्लास के हिसाब से अगर आप पानी पी रहे हैं तो मुश्किल से मुश्किल 8 से 10 ग्लास पानी मैक्सिमम आपकी बॉडी में जा सकता है। कुछ दिन तक अगर ऐसा रहेगा तो धीरे धीरे करके वो जो पथरी है वो अपनी जगह से मूव करने लग जाएगी, सिम्टम्स में इंप्रूवमेंट आ जाएगा, रिपोर्ट्स आपकी इंप्रूव हो जाएंगी। और कोशिश करिए अपनी यूरिन की रिपोर्ट जो है वो हर 72 आवर्स में कराएं, ताकि आपको क्लियर अंदाज़ा पड़े कि भाई ये निकल रही है या नहीं निकल रही है। संग में होम्योपैथिक दवाई लें तो आपको वो रिपोर्ट में अंतर आना आने लग जाएगा। क्या अंतर आएगा? आपके ब्लड सेल्स इंप्रूव हो जाएंगे, पस सेल्स इंप्रूव हो जाएंगे, एपिथेलियल सेल्स इंप्रूव हो जाएंगे, आपके जो यूरिन है उसमें यूरिन आरएम में क्रिस्टल्स आने लग जाएंगे, है ना। तो ये सब चीज़ें होने लग जाएंगी। इसका मतलब होम्योपैथिक दवा काम करना लग जा रही है। एटलीस्ट ऐसी कंडीशन में अगर पेशेंट को कोई कॉम्प्लिकेशन नहीं हो रहा है तो 21 डेज तक आप धीरे धीरे करके इस तरह से कम पानी पे रखकर पेशेंट को ट्रीट कर सकते हैं और 72 आवर्स पर आप रिपोर्ट्स देख सकते हैं। तो लगभग अगर 15 दिन भी आपने दवा खिलाई तो आपको रिपोर्ट्स में इंप्रूवमेंट दिखने लग जाएगा। दिखने लग जाए तो कंटिन्यू करिए, नहीं तो आप एक सर्जन से संपर्क करिए, पेशेंट आपका कॉम्प्लिकेशन में जा सकता है। तो अब बात कर लेते हैं कि ऐसी कंडीशन में कौन सी दवा लें और कैसे लें homeopathic medicine जिससे कि आपकी 10 mm से बड़ी पथरी सक्सेसफुली आराम से धीरे धीरे करके निकल जाए बिना कॉम्प्लिकेशन के। तो जो दवा है उसका नाम है हाइड्रेंजिया। हाइड्रेंजिया को माना जाता है स्टोन क्रशर रेमेडी।
पथरी तोड़कर बाहर निकालने वाली दवा। हर कोई यही गाना यूट्यूब के ऊपर गा रहा है। देखिए ध्यान से समझिए, हाइड्रेंजिया एक बहुत अच्छी और सक्सेसफुल दवा है ऐसी कंडीशंस में, ये बात सच है, है ना, इसमें कोई बुराई नहीं है, क्योंकि हाइड्रेंजिया के सारे सिम्टम्स इन्हीं कंडीशंस पे, इन्हीं पैथोलॉजिकल कंडीशंस के संग में मैच करते हैं। कौन से वही मैच करने वाले सिम्टम्स हैं? पेशाब में रेत आने लग जाए, ग्रेवल आने लग जाए, पस सेल्स आने लग जाए, आरबीसी आने लग जाए, पेशेंट को लॉइन, लॉइन का मतलब हो गया जहाँ पे आप बेल्ट बांधते हैं उस एरिया में पेशेंट को पेन होने लग जाए, है ना, हल्की सी उबकाई उल्टी सी महसूस होने लगे, पेशेंट को जो है दर्द होने लगे, पेशाब रुक रुक कर आए, दर्द के संग में आए, पेशेंट को जो दर्द हो असहनीय हो, तो जब ये सारी कंडीशंस होने लग जाएँ और जो पेशेंट का यूरिन है उसमें से वाइटिश क्रिस्टल्स या जो आपका ये ट्रिपल फॉस्फेट स्टोन्स होते हैं, मैंने बताए थे वीडियो की शुरुआत में, जब ये निकलेंगे, टूट कर निकलेंगे तो इसमें से जो है व्हाइट कलर का सब्सटेंस आपकी पेशाब में निकलता हुआ दिखाई देगा, झाग निकलता हुआ दिखाई देगा। तो जब ये कंडीशंस आने लग जाएं तो इसका मतलब आपको हाइड्रेंजिया से इंप्रूवमेंट आ रहा है। और हाइड्रेंजिया के यही सारे सिम्टम्स हैं जिस पर हम हाइड्रेंजिया देते हैं। Hydrangea is a very successful remedy जब हमें बड़ी पथरी को बाहर निकालना है। लेकिन यहां पर एक कॉशन भी है, ठीक है, जो मैं एज अ क्लिनिकल फिजिशियन मैं आपको बता सकता हूं, ये प्रैक्टिकल एक्सपोजर की बात बता रहा हूं आपको। कभी भी ध्यान रखें, हाइड्रेंजिया से बेस्ट रिजल्ट्स पाने हैं तो क्या करना चाहिए। हाइड्रेंजिया से बेस्ट रिजल्ट्स पाने के लिए हमेशा कोशिश करें हाइड्रेंजिया को बर्बरिस वल्गेरिस के संग में इस्तेमाल करें और ये दोनों दवाइयाँ टू इस टू वन के रेशो में लें, यानी बर्बरिस वल्गेरिस के दो पार्ट और एक पार्ट हाइड्रेंजिया का। अगर आप इस कॉम्बिनेशन में ये दोनों दवाइयाँ परचेज करके और ले रहे हैं रेगुलरली तो रिजल्ट्स कहीं बेहतर आते हैं। देखिए, हर दवा की एक अपनी लिमिटेशन है, एक अपनी स्कोप है। बर्बरिस वल्गेरिस का स्कोप ऐसी जो जो रीनल Kidney Stones जो होती है ना, यानी जो आपकी पेशाब की जितनी भी पथरियां होती हैं उसमें बर्बरिस वल्गेरिस का स्कोप हाइड्रेंजिया के मुकाबले कहीं ज़्यादा है, कहीं स्ट्रांग है। लेकिन लिमिटेशन जहां पे बर्बरिस की आती है वहां पे हाइड्रेंजिया उसे सपोर्ट करती है। तो these two remedies, ये दोनों दवाइयां एक दूसरे को सपोर्ट करती हैं। तो 10 mm से बड़ी पथरी में रिजल्ट पाने के लिए हमेशा बर्बरिस वल्गेरिस और हाइड्रेंजिया को टू इस टू वन के रेशो में लेंगे। यानी अगर आप 20 बूंद बर्बरिस वल्गेरिस की ले रहे हैं तो 10 बूंद हाइड्रेंजिया की लेंगे और उसे एक ग्लास पानी में डालकर या आधा ग्लास पानी में डालकर, डिपेंडिंग अपॉन कंडीशन कैसी है, ठीक है, आधा ग्लास पानी में डालना ज़्यादा सेफ है, तो आधा ग्लास पानी में 20 बूंद बर्बरिस वल्गेरिस, 10 बूंद हाइड्रेंजिया आपने डाली और धीरे धीरे करके आप उसे सिप सिप करके पी गए। आप इस दवा को ऐसी कंडीशन में दिन में 5 बार तक ले सकते हैं। हमेशा ध्यान रखें, खाना खाने के आधे घंटे बाद ही लेंगे, खाली पेट इस दवा को नहीं लेंगे, ठीक है। तो जब इस तरह से आप इस दवाई को लेंगे तो स्लोली ग्रेजुअली आपको रिपोर्ट्स में भी इंप्रूवमेंट आने लग जाएगा। रेडियोलॉजी जो है, हम लोग अल्ट्रासाउंड या एक्सरे बीपी कराते हैं उसमें भी इंप्रूवमेंट दिख जाएगा और पथरी बहुत आराम से टूटकर बाहर निकल सकती है। ये सही तरीका है जिससे कि आप हाइड्रेंजिया को इस्तेमाल कर सकते हैं इस तरह की पथरी को तोड़ने के लिए सक्सेसफुली। I hope कि मैंने इस वीडियो में जो आपको जानकारी दी है ना, ये बहुत एक्यूरेट थी, टू द पॉइंट थी, आपके फ़ायदे के लिए थी। अगर आपने इस बात को समझा है तो इन दोनों दवाइयों से सक्सेस ज़रूर मिलेगा। 10 mm से बड़ी पथरी बहुत आराम से निकल जाएगी। अगर इसी तरह की वीडियोस आपको चाहिए ना जो इन्फॉर्मेटिव हो, आपके फ़ायदे के लिए हो, तो ये जो सब्सक्राइब का बटन है दबाना बहुत ज़रूरी है। आप सब्सक्राइब करते हैं तो हमें मोटिवेशन मिलती है। इस वीडियो में सिर्फ इतना ही। मेरी तरफ से नमस्कार, थैंक यू एंड जय हिंद।